नमस्कार, Newsroom Post में आप सभी का सौगत है, मेरा नाब है कौरब अजय देवगन और तब्बू भोला फिल्म के प्रमोशन में देस्थ है लखनव में इस फिल्म के प्रमोशन को खूब जसन के साथ मनाया गया इस फिल्म का बज फिलाल बना हुआ है और लगातार फिल्म का प्रमोशन चल रहा है वहीं अब फिल्म के रिलीज में बस कुछी दिनों का समय बचा हुआ है अजय देवगन की भोला फिल्म इस साल की बड़ी फिल्म में से एक है और इसी साल की दिवाली में वो डिरेक्टर नीरेश पन्दे के फिल्म औरों में कहां दम था में भी नज़र आने वाले हैं यहां इस फिल्म के बारे में बात करेंगे 30 मार्च को रिलीज होने वाली फिल्म भूला में बहुत कम व्क्त वचाएं फिल्म का बज काफी अधिक बना हुआ है और जल्द ही दोनों एक्टर औरों में कहां दम था फिल्म की शूटिंग करने वाले हैं निर्माता श्रियांस हीरावत ने फिल्म के बारे में डीटेल जांकारी भी है इसके लावा फिल्म की रिलीज के बारे में भी बताया है आपको बता दे फरवरी 2023 में फिल्म की शूटिंग की शुरुबात की गई थी और अब जल्द ही मुंबई के गोरे गाउं और फिल्म सिटी में फिल्म के दूसरे स्चेडियूल की शुरुबात होने वाली हैं जिम्मी सेरगिल और साइन मांज़रेकर भी फिल्म के दूसरे स्चेडियूल का हिस्सा होने वाले हैं आपको बता दे अप्रयाल के पहले हफ्ते में ही अजय देवगन और तब्बू फिल्म की शूटिंग करने वाले हैं इसके अलावा अगर फिल्म की रिलीज डेट की बात करें तो मेकर्स इसे दिवाली में रिलीज करने की योजना बना रहे हैं आपको बता दे पहले ही सल्मान खान की टाइगर 3 को भी दिवाली में रिलीज करने की योजना है ऐसे में अजय देवकन और सल्मान खान की फिल्म की आपस में तक्कर देखी जा सकती है मुंबई के अलावा इस फिल्म की शूटिंग लखनौ में भी होने वाली है फिल्म में आपको 19 से 20 साल के बीच की लग स्टोरी देखने को मिलेगी यह एक रोमैंटिक फिल्लर फिल्म है जिसमें आपको नीरश पांडे का अलग फ्लेवर देखने को मिलेगा इसके लावे इसके म्यूजिक की बात करें तो आसकर अवार्ड जीतने वाले एमम कीरवानी इस फिल्म का म्यूजिक देने वाले है अगर आपको यह अंकारिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कोमेंट बॉक्स से अपनी राय जरूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें